Hello students, I am Pooja from SGTB Ding Road. As you know, we are reading lesson 8 Fire, Friend and Foe. Students, today we are going to read next part of this lesson. So let's start. For example, we can take away the fuel. देखो एक एग्जाम्पल है, जैसे कि हमें पता है कि थ्री थिंग्स क्या होती है, ज़रूरी होती है आग जलाने के लिए कौन कौन सी? ऑक्सीजन फ्यूल एंड हीट अगर हम लोग उनमें, तीनों में से फ्यूल को हटा दे तो क्या होगा? If the fire has no fuel to feed on no burning can take place अब देखो, जब फायर के लिए फीडिंग के लिए कुछ फ्यूल के रूप में कुछ है ही नहीं तो क्या होगा? बर्निंग नहीं होगी, यानी कि आग नहीं जलेगी। We often let a fire die out simply by not adding more fuel to it देखो, हम अक्सर क्या करते हैं कि अगर हमने आग को बुझाना हो, ठीक है तो हम लोग क्या करते हैं, उसमें और फ्यूल ऐड नहीं करते। जैसे कि हम लोग घर में देखते हैं कि हमारे घर में मान लो कि एक लकड़ी जल रही है, ठीक है तो हमने आग को बुझानी है तो सिंपल सी बात है कि हम लोग दूसरी लकड़ी उसमें ऐड नहीं करेंगे। मीन्स कि हम लोग उसमें फ्यूल ऐड नहीं करेंगे तो अपने आप ही जो आग है वो क्या हो जाएगी, बुझ जाएगी। The second way of putting out a fire is to prevent oxygen from reaching it. अब देखो सेकेंड वे क्या है आग को बुझाने का, ऑक्सीजन को रोकना। कहाँ रोकना? ठीक है, यह आग तक पहुँचने से रोकना। अगर ऐसा हम लोग कर लेते हैं तो क्या होगा, जो आग है वो बुझ जाती है। No supply of oxygen means no fire. अब देखो, जब ऑक्सीजन की सप्लाई ही नहीं होगी तो आग भी नहीं लगेगी, यानी आग का कोई मतलब ही नहीं है। Small fires can be put out और smothered with a damp blanket और ए सैक। अब देखो, जो स्मॉल फायर्स यानी कि जो आग होती है उनको हम लोग कैसे बुझा सकते हैं, यानी कि देखो कि हम लोग कई बार देखते हैं, सीरियल में भी देखते हैं, अगर कहीं आग लग गई है तो कंबल का यूज किया जाता है, ठीक है, या फिर बोरी का यूज किया जाता है, सैक, सैक मीन्स बोरी, ठीक है, तो इनका यूज किया जाता है। क्यों? ऑक्सीजन को वहाँ तक पहुँचने से रोकने के लिए, ताकि जो आग है वो बुझ जाए। This stops oxygen reaching the burning material. अब क्या होगा, ये किसमें हेल्प करेगा, ऑक्सीजन को बर्निंग मटेरियल तक पहुँचने में क्या करेगा, स्टॉप करेगा। Sometimes carbon dioxide is used to extinguish fire. कई बार क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड का यूज किया जाता है आग को बुझाने के लिए। It does not allow oxygen to reach the burning material.
अब जो ये कार्बन डाइऑक्साइड है ये क्या करता है, ये ऑक्सीजन को अलो नहीं करता कहाँ तक पहुँचने में, बर्निंग मटेरियल तक पहुँचने में। The third way of putting out a fire is to remove the heat. देखो फर्स्ट में हमने फ्यूल को हटाया, सेकंड में हमने ऑक्सीजन को हटाया और थर्ड में हम लोग हीट को हटा रहे हैं। क्यों? ताकि जो आग है उसको बुझाया जा सके सके। If the temperature can be brought down below the flash point, the fuel stops burning. देखो फ्लैश पॉइंट क्या है, जिस पॉइंट पे क्या होता है, आग जल सकती है, ठीक है। अगर हम लोग जो टेम्परेचर है उसको फ्लैश पॉइंट से नीचे ले आए तो क्या होगा, द फ्यूल स्टॉप्स बर्निंग, यानी कि जिस फ्यूल में आग लगी है वो क्या हो जाएगी, उस, वो स्टॉप हो जाएगी। You blow on a burning match stick और a candle to put it out. देखो जैसा हम लोग किसमें करते हैं, जैसे कि जलती हुई मैच स्टिक है, जलती हुई तीली है या जलती हुई कैंडल है, हम लोग उनको बुझा देते हैं, ठीक है। ऐसा हम लोग क्यों करते हैं? In doing so, you remove the hot air around the flame, bringing down its temperature below the flash point and the candle goes out. देखो अगर हम लोग उनको बुझाते हैं या उस पर फूंक मारते हैं तो इससे क्या होगा, जो हॉट एयर है उसके अराउंड, ठीक है, जो उसकी उसको हेल्प कर रही है और ज़्यादा तेज जलने में, ठीक है, वो क्या हो जाएगी, रिमूव हो जाएगी और उसका जो टेम्परेचर है वो बहुत कम हो जाएगा फ्लैश पॉइंट से। तो इसी तरीके से जो कैंडल है वो बुझ जाती है। Sometimes water is spread on a fire. कई बार क्या होता है कि जो पानी है उसका छिड़काव किया जाता है आग पे। It absorbs heat from the burning fuel and lowers the temperature. इससे क्या होता है, ये किसको अवशोषित करता है, हीट को, ठीक है, जो किसमें किसमें है, बर्निंग फ्यूल में, और इससे क्या हो जाता है, टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है। The blanket of water also cuts off the supply of oxygen. अब देखो जो ब्लैंकेट यानी कि जो कंबल है, ठीक है, गीला कंबल है या पानी में भिगोया हुआ कोई कंबल है, वो भी हेल्प करता है ऑक्सीजन की सप्लाई को स्टॉप करने में। तो इससे क्या होगा, द फायर इज एक्सटिंग्विश्ड, यानी कि जो फायर है वो बुझ जाती है। Some fires can not be put out with water. ऐसा नहीं है कि हम लोग हर तरीके की आग को पानी से बुझा सकते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता। If water is spread on to an oil fire, the oil will float to the top of the water and continue to burn. अब देखो अगर हम लोग वाटर को कहाँ कहाँ छिड़ छिड़केंगे, ऑयल फायर यानी कि जहाँ ऑयल में क्या लगी हो, आग लगी हो। तो देखो इससे क्या होगा, तो अगर हम लोग पानी को उस पर छिड़कते हैं तो देखो वो क्या करेगा, ऑयल जो है वो तैरने लगता है पानी के टॉप पर, ठीक है। लेकिन जो आग है वो बुझती नहीं है, वो कॉन्टिन्यूसली चलती ही रहती है। This can be very dangerous because water can flow quickly. अब देखो ये डेंजरस भी हो सकता है, मान लो कि हम लोग उस पर पानी का छिड़काव करते हैं, क्यों? क्योंकि जो पानी है वो फ्लो कर सकता है क्विकली, ठीक है। तो इससे और उससे रिलेटेड जो उसके नज़दीक और कोई जगह है, कोई सामान पड़ा है, तो उसमें भी आग लगने का डर जो है बना रहता है। Carrying the burning oil with it and spreading the fire, ठीक है, यानी कि ये वही है कि जो वाटर है, ठीक है, जिस पे ऑयल है और जिसमें आग लगी है, वही क्या है वो फैल जाता है, यानी कि वो आग को फैला सकता है। Water should also not be used on fires caused by electrical appliances. अब देखो जो वाटर है उसका यूज हम लोग कहाँ भी नहीं कर सकते, जो आग लगी हो कहाँ, बिजली के उपकरणों में, ठीक है, या बिजली के उपकरणों द्वारा कोई आग लगी है तो हम लोग वाटर का यूज कभी भी नहीं कर सकते। The person spraying water might receive an electric shock and be killed. हो सकता है कि जो पर्सन जो वाटर स्प्रे कर रहा है, पानी का छिड़काव कर रहा है, ठीक है, उसको क्या मिल सकता है, इलेक्ट्रिक शॉक मिल सकता है, बिजली का झटका मिल सकता है और वो मर भी सकता है। एक carbon dioxide extinguisher is the best thing to fight an electrical fire. अब देखो इसके लिए भी अगर कहीं इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेस में आग लगी हो तो इसके लिए क्या है बेस्ट ऑप्शन, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो ये किसमें हेल्प करेगा, जो इलेक्ट्रिक फायर है उसको बुझाने में हेल्प करेगा और सबसे बेस्ट थिंग है क्या, कार्बन डाइऑक्साइड, किसके लिए, इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेस के लिए। So students, next part of this lesson we will read in our next class. Thank you.